आदाब नाजरीन में नाज मिर्जा अवाम टीवी खबर नामे में आपका खेर मखदम है आये डालते हैं सबसे पहले आज के हम सुर्खियों पर एक नजर सी पी आएम के टू केरन क्रियाली का एहतेमाम बताया गया के 17 अक्टोबर से महापधियात्रा का आगास होगा जिसमें आवामी मसाइल को उजागर किया जाएगा और हकुमती वादों की तक्मिल का मुतालबा किया जाएगा मुसल्मान गुजिशता साथ सालों से तरखी से महरूम रहे सियासी जमातों ने दस्तुरी हुक की फरामी में दिल्चस्पी नहीं ली इसलिए मुसल्मान तरखी से महरूम है वजिर अला ने कहा के रियास्त में फिर्खा परस्ती की जगा नहीं पाकिस्तान अपने दाखिली मसाइल पर तवज़ देखने के बजाए दहशतगर्द तंसीमों का खातिमा करे सदर मजलिस असद अदिन अवेसी की पाकिस्तान पर कड़ित तंकीद और दहशतगर्द हमलों की मजब मत डोनल्ड रम किसी फलाई दारे के सदर बनने के खाबिल नहीं सदर अमरिका का टरम पर निशाना फवातिन पर जाजब अरिमाग पर बारिक उबामा की शदीद बरहमी नाजरीन खबरों के आगास से खबल सुनने की सादत हासिल करेंगे इर्शाद रब्बानी और फर्मान नबवी बिसमिल्लाहिर रर्रह्मान ररहीम अल्ला जल्ले शानहू के नाम से शुरू जो बड़े महरबान नियायती रह्म वाले हैं और हमने इनके पीछे इसा इबन मर्यम को भेजा जो अपने से पहले की किताब यानि तौरात की तद्दीख करने वाले थे और हमने उन्हें इन्जील अता फर्माई जिसमें नूर और हिदायत थी और वो अपने से पहले की किताब तौरात की तद्दीख करती थी और वो सरासर हिदायत और नसीहत थी पारसा लोगों के लिए और इन्जील वालों के भी चाहिए कि अल्ला ताला ने जो कुछ इन्जील में नाजिल फरमाया है इसी के मुताबिक हुकम करें और जो अल्ला ताला के नाजिल करदा किताब से ही हुकम न करें तो वो बदकार और फासिख है सूरत अलमाईदा आएट 46-47 बिसमिल्लाहिर रह्मानिर रहीम अल्ला अज़ वजल के नाम से शुरू जो बड़े महरबान नियाएती रह्म वाले हैं अज़र अबुखतादा रज़ियल्हानू से रिवायत है कि नभी करीम सल्ला लाहुले सल्म जोर की नमाज में पहली रकात दूसरी से लंबी पड़ा करते थे इसी तरह असर में और इसी तरह फजर में भी अबुदाउद में अलफाज यादा है कि हम ख्याल करते थे कि हुजूर सल्ला लाहुले सल्म ऐसा इसलिए फर्माते हैं कि लोग पहली रकात में शामिल हो सकें अब खबरे तफसील से खलीजी मुल्क में हादसे का शिकार नौजवान माज़ूरी का शिकार हो गया गुजशता सोला महा से वो जेरे इलाज है और माशी तोर पर तंगदस्ट हो चुका है बाद एहल खैर हज़रात इलाज के लिए आगे आएं और दिगर अफराद से भी ताउन की खोहश की जकरनपली मंडल के मौज़े पढगल का रहने वाला अज़ेगोर नामी नौजवान रोजगर के हसुल के लिए खलीजी मुल्क कोईद गया था और सोला महा खबल वो वहां पर काम करने के दोरान बुलंद इमारा से गिर कर शदीद सख्मी हो गया था इसका वहां कुछ दिनों तक इलाज चलता रहा फिर काफी कोशिशों के बाद इसको हिंदुस्तान वापस लाया गया लेकिन बात आया गया है कि वहां की कमपानी ने किसी भी खिसम की जुमेदारी लेने से इनकार कर दिया गुजिशता सोला महा में अजेगोड खरीब आंट महा मसलसल दवाखाने में जिरे लाज रहा उसका हैदरबाद के एक कार्परेट हास्पिटल में इलाज चलता रहा इस सलसले में इनका लाग हो रोपिय सरमाया बरबाद हो गया और वो तंग दस्ती वो बधाली का शिकार हो गए मजबूरी में उन्हें सरकारी दवाखाने का सहारा लेना पड़ा लेकिन खीमती अद्वियत का हासूल में मुश्किल साबित हो रहा है वाजर है कि अजेगोड इस हादिसे में मुकमल तोर पर माज़ूर हो चुका है और अब वो बेजान सा पलंग पर पड़ा रहता है और इसके इलाज के लिए महाना पचास ता पचपन हजार की जरूरत होती है इस दर्मियान इनकी हालत का इल्म होने के बाद वसंत्रेडी नामी शख्स और चंदीगर मुकयर हजरत आगे आएं और फैसल अलिया के हर माँ पचास ताजार रुपी खर्श करते वे अजेगोड का इलाज करवाया जाएगा इस जिमन में अजेगोड के लवाहिकिन और खुद वसंत्रेडी ने इस माज़ूर नौजवान के इलाज के लिए आगे आने मुखयर लोगों से अपील की मेर बल्दिया ने पौदा लगाते हुए ये पैगाम दिया के अभी हरीता हरम प्रोग्राम खतम नहीं हुआ बलके ये प्रोग्राम हमेशा ही जारी रहेगा उन्होंने कहा के हवाओं में आक्सिजन नहीं है इसलिए हम गुटन वाले जिन्दगी गुजाने पर मजबूर है मेर बल्दिया आकुला सुजाता ने आज डिर्जन 14 में हरीता हरम प्रोग्राम में हिस्सा लिया और पौदा लगाया इस मौखे पर इनके हमरा कमिशनर बल्दिया सीहिच नागिश्वर राओ मुखामी कॉर्परिटर और दिगर खायदीन के अलावा मेर बल्दिया के शोहर सिरी सिलम भी मौजूद थे उन्होंने यहां बताया के पौदे इनसानी जिन्दगी के लिए आकसिजन की फरहमी का जरीया बनते हैं लेकिन हमने यह पौदे काड़ डालें और गुटन वाली बेचैन जिन्दगी गुजार रहे हैं हमें वो तरोताजा हवा दस्तियाब नहीं जो इनसानी सहिद के लिए मुनाफ़ बख्ष होती हैं उन्होंने कहा कि इस गुटन के माहुल से बचने और तरोताजा सहिद बख्ष हवा के हसूल के लिए लाजमी है कि हम ज्यादा से ज्यादा पौदे लगाएं और माहुल को आलुदगी से निजात दिलाएं इस मौके पर मेर बलदिया को मुखामी अफराद ने शाल पोशी करते हुए इस्तिकबाल किया बादिजा में ने यहां पूजा में भी हिस्सा लिया से पी आएम ने टूके रन का एहतेमाम किया और रियासती हुकूमत के खिलाफ नारे लगाएं और नारों में डबल बेडरूम और धलीतों को तीने कर अराजी फराहां पूजा मुखामी जाएं इस्तिकबाल इस्तिकबाल के लिए मुखामी अपूजा में जाल पूजा में से पी आएम के जानिब से डंडी वेंकर्ट के खियादत में टूके रन का एहतेमाम किया गया जिसमें दिगर खायदीन ने भी शिरकत की इस रन के शुरका ने इस मौके पर अपने हाथ में पोस्टर्स उठाए रखे थे जिसमें तहरीर था के 10 अक्टोबर को इबराहिम और दलितों को तीने कर जर्याराजी फराहम की जाए इसके अलावा दिगर इंतेखाबी वादों को भी पूरा करने का मुतालबा किया गया रंडी वेंकर्ट ने बताया के 17 अक्टोबर से शुरू होने वाली महापादियात्रा के दौरान कम्यूनिस जमात रियासती हुकुम सी आई टी यो की जानिब से टूके रंका एहतेमाम किया गया जो गांधी चौक से जिला कलेक्टर आफिस तक जारी रहा इस मौके पर कम्यूनिस्ट खाय दिन ने बताया के 10 अक्टोबर से सी पी आएम की महापादियात्रा का आगास होगा सी आई टी खायद रमिश बाबू की खायदत में गांधी चौक से जिला कलेक्टरेक्ट तक टूके रंका एहतेमाम किया गया जिसमें कम्यूनिस्ट खायदीन नूर जहां और मली आला गवर्धन के अलावा दिगरने हिस्सा लिया इस मौके पर इन खायदीन ने बताये के दस अक्टोबर से एक पदियात्रा निकाली जाएगी जो आमी शौर बेदारी और हकूमत पर दबाओ बनाने के लिए रियासत के दौरा करेगी इन खायदीन ने बताये के सीपी आईम की जानिब से इबराहिम पटनम से एक महापदियात्रा का आगास होगा जिसमें सीपी आईम के एहम खायदीन ने हिस्सा लेंगे ये पैदलियात्रा मसलसिल पांच माँ तक जारी रहेगी और अवाम के शौर को बेदार करेगी इस पधियात्रा के दौरान रियास्ती हुकूमत से मतालबा किया जाएगा के वो अपने इंटेखाबित आय खोनात के साथ आउम से अब तक जो भी वादे की हैं इनको पूरा करें इन खायदिन ने बताये के रियासती हुकुमत अपने अख्तिदार पर आने के ढ़ई साल बात भी अपने वादों को पूरा करने में संजिदा नहीं है रियासत में अमाम मसाइल का शिकार है इन मसाइल की एक सुई पर हुकुमत तवच्चा मरकोस नहीं करती इस पदियात्रा के जरिये रियासती हुकुमत से इंतिखाबी वादों की तक्मील का मुतालेबा किया जाएगा तरकतो लग के चेंदे नहीं अट्टोंटि प्रजले इवर कुँट्ब नहीं तर्दयसली प्रणालेबा कि प्रणालिकलनी रूप निंचटांँ प्रत्याम नायंगा जरियालर चे पड़तर्टन पोसं प्रभुत्त दुरश्टी थीश्क पोड़तने पोसं दरगबोये सत्रा तारिक से इप्राहिम पत्नम से चालू होड़ा पाईदल सफर, ये सफर में ये पफ्लिक के वाशे, मास्ट पफ्लिक के वाशे, आस्ताक गवर्मेंट justement कासी कोसफ़ जी हामी आस्ताक पूरा नई विया, प्रप्लिक्प पूरा सामाजी के नेम समपरियोतिकों से पहने थे सते बस्तेड को अच्छा करना पब्लिक के बारे में सुन्ज नहीं है के सियार सरकार वलके आज यार बेडी वरकर्स ने CITU की खियादत में जिला कलेक्टरेट पर धरना दिया और यादाश पेश की और मुतालबा किया गया कि बेडी वरकर्स को महाना वजिफा फराहम किया जाए और जियो 727 की मनसुखी अमल में लाई जाए बेडी वरकर्स यूनियन ने आसी एटी खाइदा नूर जहां की खियादत में जिला कलेक्टर के रूबरू धरना दिया और एकी आदाश पेश की इस मौकर पर नूर जहां ने बताया कि आज बेडी वरकर्स बेशुमार मसायल और मुश्किलात का शिकार हो चुके हैं लहाजा इनकी मदद करने के लिए रियासती हकुमत अपने वादे के मताबिख इनको महाना एक हजार रुपिय वजीफा फरहम करें आज भी कई बेडी वरकर्स वजीफे की सहलत से महरूम हैं लहाजा इन तमाम को वजीफा फरहम किया जाएं साथ ही ये भी मतालबा किया गया कि जीयो 727 सो मनसुख करते हुए बेडी वरकर्स को राहत फरहम की जाएं उन्होंने इंतिबा दिया के अगर हुकुमत इन बेडी वरकर्स के मसाइल की अक्सुई में संजीदा दिल्चस्पी नहीं लेगी तो फिर बड़े पैमाने पर एहतेज़त मुनजम किया जाएगा नाजरीन अब देखेंगे रियासती, खौमी और आलमी मन्जर नामा शहादत हुसेन और शहुदा कर्बला का मातमी जलूस हैदराबाद में इस जलूस का शांदर एहतेमाम, शहर के मुक्तलिफ रास्तों से गुजरने वाले इस जलूस का पुरमन इक्तिताम हुआ नावासा रसूल हजरत इमाम हुसेन और शहुदा कर्बला की खुर्बानियों की यादों को ताज़ा करने के लिए मुल्क भर में योम आशुरा इंत्याई अखिदत के साथ मनाया गया और मातमी जलूस वो ताजिये निकाले गए इसी तरह शहर हैदरबाद में भी महरम रिवायती जोश्य खुरोस से मनाया गया इस मौाखे पर शहर के दबिरपुरा मौला अली और दिगर इलाखों से मातमी जलूस निकाले गए मुल्क पर में मशूर बीबी का अलम दबिरपुरा से बरामध होकर शहर के मुक्तलिफ इलाखजात दारुशिवा मदीना, चार मिनार और कोटला अली जासे पुरामन तोर पर गुजरा इस मौाखे पर पुलिस का माखुल बंदोबस किया गया था गुजिश्टा कईदाओं से मुसल्मान तरकी से महरूम रहे सियासी जमातें कोई मुस्बित अगदाम ना कर सकी केसियार का एहसास और कहा के तिलंगाना में फिर्खा परस्ती को कोई जगा नहीं है रियासती वजिर्याला केच हंदर शेकर राउने कहा के मुल्की आजादी को 70 बरस और रियासत आंधर परदेश की तश्कील हुए 60 बरस गुजरे है लेकिन तिलंगाना के दलित और मुसल्मानों की पसमादगी अब तक खतम नहीं हुई जमुरी निजाम और इससे वाबस्ता रहनुमाओं को इसके लिए जवाबदा होना पड़ेगा केसियार ने सवाल किया कि जिन मुखामास से पहले मुसलिम खायदीन जीते थे अब वहाँ से इनकी जीत क्यों मुमकिन नहीं रही इस बात का जाइजा लेने की जरूरत है उन्होंने सहाफती जलास से अपने खिताब में दो टोक अंदाज में कहा के तिलंगाना रियासत में फिर्खा परस्ती या फिर्खा परस खायदीन के लिए कोई जगा नहीं है इस मौखे पर रियासती वज़िर आला महमुद अली और और रियासती वज़िर इनफॉर्मेशन टेकनोलिजी के टियार के अलावा दिगर टियार इस आला खायदीन भी इस इजलास में शरीक थे के टियार की अमरीका को रवानगी अमल में आई अमरीका में केटियर सनतकारों और सर्मायादारों से तिलंगाना में सर्माया कारी करने की खोहश करेंगे रियासती वजिर इन्फॉरमेशन टेक्नालोजी वबल दी नजम नख्स तारीक रामाराओ एक हफ़ते के दोरे पर अमरीका के लिए रवाना हो गए इस दोरे के मौके पर केटियर केलिफोर्निया के सेलिकांट वेली में डी ब्रैंच का एफ्तिता करेंगे और फार्मा सिटी पर वहां के सनतकारों से गुफतगू करेंगे इसके अलावा वो वहां के सरमायाकारों से मुलाखात करते हुए उन्हें रियासते लंगाना में सरमायाकारी करने की तरगीब देंगे और रियासत में सनटों के वसी मौखों के तालुख से वजाहत करेंगे बारिश से तबा हैदरबाद की सड़कों की हंगामी तामीर का फैसला जी हेच एमसी को 75 करों रुपे की एजराई अमल में आई आज से काम शिरू होगा हालिया तूफानी बारिश ने हैदरबाद की कई सड़कों को तबाहो बर्बाद कर दिया इन सड़कों पर चलना फिरना मुश्किल साबित हो रहा है हाला के जी हेच एमसी ने इन सड़कों की आज़जी मरमत की फिर भी ये सड़के अब भी मुश्किलात का सबब बन रही है जिस पर हुकुमत ने इन सड़कों की मुकमिल अस्थर नो तामीर का फैसला लिया और फिर 75 करोर रुपिये फंड्स चारी कर दिये और जीहेटमसी को हिदायत दी गई है कि 100 सी किलोमेटर तविल सडकों की तामीर का काम 14 अक्टोबर से ही शुरू कर दिया जाए शरीयत में मदाखिलत नाखाबिले बरदाश एक निशिस्ट में तीन तलाख इंतिया नापसंदिदा मुसल्मानों की शोरवेदारी का फैसला मुस्लिम परसनला बोड का एहम इजलास बैंगलूर के एकदार उलूम में आल इंडिया मुस्लिम परसनला बोड का दोरोजा वर्कशाप का इने खात अमल में आया तहाफुज शरीयत के फाम से मुनाकिद इस तक्रीब में जुनिबी हिन से तालुख रखने वाले कई एहम उल्मा औ अकाबरी ने शिर्कत की मुसलिम परसनला बोड के सेक्रेटरी मुलाना खालिद साइफ उल्ला रह्मानी ने वर्कशाप की इफ्टताई नशिस से किताब करते हुए कहा के शरीयत में तीन तलाख नापसंदिदा अमल खरार दिया गया है और तलाख के रुजहान पर खाबू पाने के लिए मुसल्मानों में शर्बेदारी के लिए मुहीम चलानी की जरूरत है और कहा के इंतेही ना खाबिल गुजर सुरत इहाल में सरपरस्तों और उल्मा की सरपरस्ती में महज एक तलाख पर गोर करे इस वर्कशाप में शरी खवानी से मुतालिग पाई जाने वाली गलत वहमियों को दूर करने के लिए उल्मा को तैयर किया जाएगा और इसके उल्मा को खुस्सी तर्बियत फरहम की जा रही है आलाजाद के मजालिम से तंग दलीतों ने बुदमत की आगोश में पना ली पांसो से जायद दलीतों ने दसरे की दिन बुदमजभ को इक्तियार किया गुच्रात में दलीतों पर आलाजाद के अफराद के हमलों ने दलीतों को दिल बरदाश्ता कर दिया और आलाजाद के अफराद के माजालिम से तंगा कर पांसो से जायद दलीतों ने हिंदो मजभब को छोड़कर बुद मजभब को इक्तार कर लिया बुद मजभब को खबूल करने वालों की बड़ी अक्सरियत ने कहा है के पुना के वाकिये के बाद ये फैसला किया गया है दसेरा तहवार के मौखे पर गांधी नगर एहमदबाद और दिगर मतादित इलागों में बुद मजभब की तकरीबात मुनाखिक करते हुए इन दलितों को बुद मजभब में शामिल कर लिया गया वाज़ रहे के कुछ दिन खबल गाव रक्षकों ने एक मुर्दा गाएक की खाल उतारने वाले दलित नौजवानों को शदीद जदोकॉप का निशाना बनाया था इस वाकिये के बाद दलितों में जबरदस बरहमी फैल गई थी और दलित नौजवानों ने अदम तहाफुस का इल्जामायत करते हुए खुदकुशी की कोशिश की थी इसके बाद से ही दलितों ने मुर्दा जानवरों को उठाने का काम ना करने का फैसला कर लिया था गाए के गोश से मुतालिख मुतनाजारी मार्क के इल्जाम में गिरफतार नौजवान हलाक पोलिस पर इल्जाम हवालात में हुई मार पीट मौत की वज़ा होगी च्छार करण में बैफ के गोश के तालुख से वाटस अप पर काबिल एतिरास मौट डालने पर गिरफतार एक मुस्लिम नौजवान की पोलिस लाकप में मौत वाखे हो गई 22 साला मिनहाज अंसारी को गाए के गोश से मुतालिख मुतनाजार इमाग डालने पर 2 अक्टोबर को गिरफतार किया गया उसके अफराद खानदान ने अलजामायत किया कि उनके बेटे की मौत पोलिस की शदीद जदोकॉप और जहनी वो जिसमानी हरासानी की वज़े से हुई है लेकिन पोलिस का कहना है के मिनहाज के दिमांग में सुजन का मर्ज था और यही मर्ज इसके लिए जानलेवा साबित हूआ जबके आला अहुदेदारों ने इत्तिराफ किया है कि मिनहाज की मौत पोलिस की ज्यादधती का नतिज़दा हो सकती है इस दोरान स्टेशन इंचाज नाराइन को मौतल करते वे उसके खिलाफ हतल की दफात पर मुझतमिल मुखदमा दर्श कर लिया गया रियासती वजीर आला राकुरामदास ने मिनाज के खांदान के लिए दो लाग रुपी एक्स ग्रेशिया देने का ऐलान किया पाकिस्तान पहले अपने दाखिली मसाइल से निप्टे और हिंदुस्तान में मदाखिलत छोड़ दे असदोदी नवेसी एंपी की पाकिस्तानी हुकुमत और वजीर आजम पर कड़ी तनकीद सदर मदलिस पेरस्टर असदोदी नवेसी ने मसलसल देहशतगर्द हमलों पर अपनी शदीद बरहमी का इज़ार किया और पाकिस्तानी हुकुमत और वजीर आजम नवाज शरीफ को शदीद तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा के वह हंदुस्तान का पीछा छोड़ दे और पाकिस्तान के दाखिली मसायल को हल करने पर अपनी तवज़ा मर्कुस करे उन्होंने नवाज शरीफ को इंतबा दिया के वह हंदुस्तान की तरफ आँख उठा कर ना देखे बलके लशकरे तयबा और इस जैसी दिगर तनसीमों का सफाया करे पामपूर में गुज़िष्टा 57 घंटों से जारी मुटभेर का खातिमा हुआ सेकेरिटी फोर्सेस ने दो दहशत गर्दों को मार गिराया पामपूर में जबर्दस तलाशिया जारी है कश्मिर के पामपूर इलाके में पीर के दिन से जारी इंकांटर का एक्तिताम हुआ दो दहशत गर्दों ने एक सरकरी अमारत पर खब्जा कर लिया जिसको सेकेरिटी फोर्सेस ने अपने रंगे में ले लिया और फिर उस दिन से दोनों ही फारिखीन के दर्मयान मसलसल फारिंग का तबादला जारी रहा और फिर कल सेकेरिटी फोर्सेस ने इस अमारत में छुपे दहशत गर्दों को मार गिराया फारिंग का ये तबादला मसलसल 57 घंटे जारी रहा इस दर्मियान सेकेरिटी दस्तों ने माटर और राकिट जैसे हत्यारों का भी इस्तेमाल किया कल सेकेरिटी दस्तों ने इस हिमारा से दो दहशतगर्दों की नाशों को बरामत कर लिया और इनके खब्जे से AK-472 राइफल भी बरामत हुए है इस कामियाब आपरेशन के बाद सेकेरिटी फोर्सेज पामपूर में शदी तलाशियां ले रही है ख़त्शा है के मज़िद कुछ और दहशतगर कहीं छुपे हो सकते हैं इस इनकांटर में एक फौजी जवान भी जखमी हुआ इनकांटर के खाते में के बद इस सड़क पर ट्रैफिक को बहाल कर दिया गया डोनल्ड ट्रम्प अमरीका के सदर तो क्या वो किसी फलाई इदारे के सदर बनने के लाइख नहीं अमरीकी सदर बारिक अबामा का सखत रिमार्क सदर अमरिका बारिक उबामा ने रिपब्लिकन पार्टी के सदारती उम्मिद्वार डोनल्ड टरम्प की जानिब से खावातिन के लिए कहे गए नाजबा रिमार्प की कड़ी मजब्मत की उबामा ने नार्थ कोरेना में सदारती उम्मीदवार हिलारी क्लिंटन के हक में महिम चलाते हुए कहा के डौनल्ड टरम मुलकी सदारत तो क्या एक इसलाही मरकस के जुम्मेदार बनने के लाहिख नहीं है काबल की एक दर्गाह के दुआया इस्तेमा पर दहशत गर्दों की अंधदुन फाइरिंग, 14 अफराद हलक और 36 से जायद जखमी हुए अफगानिस्तान के दारुल हकूमत काबल की एक दर्गाह में मुनाकिदा दुआया तकरीब में कोई नामालू अफराद ने अंधदुन फाइरिंग कर दी इस फाइरिंग में 14 अफराद हलक और 36 अफराद के जखमी होने की इतला मिली है पुलिस के मताबिक पुर्ते तक्तिस नामी इस दर्गाह में सैंक्ड़ अफराद जमा थे इस दर्मियन फाजी वर्दी में तीन मसल्ला अफराद गर्गाह में दाखिल हुए और फिर अंदा दुन गोलिया चलानी शुरू कर दी जखमी अफराद का शहर के मुख्तली दवाखनों में इलाज किया जा रहा है अफगानिस्तान के चीफ एग्जेगेटिव अब्दुला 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 ने इस हमले को इंतहाई बुजदिलाना खरार दिया और इसकी कड़ी मजब मत की अब इस हमले की किसी भी देशतगर ग्रूप ने जुम्मेदारी खुबल नहीं की थोड़े से वक्फे के बात फिर एक बार शाम के शहर हलब में होलनाग बंबारी की गई इस हमले में 25 अफराद के हलाक होने की इतला है सीरिया के बागियों के मखबूजा शायर हल्ब में फिर एक बार बंबारी का सिलसला शुरू हो चुका है जिसको गुजशता चन्दीनों के दौरान होने वाली शधीद तरीन बंबारी में कम सिन बच्चों समेट 25 अफराद के हलाक होने की इतला है बंबारी के इस ताज़ा वाकिये से खबल शामी हुकुमत आम पबलिक को हल्ब से निकलने के लिए एक मौगा फराहम करते हुए हमलों में वकवा दिया था गुजिशता महा अमरिका और रूस के दर्मियान जंगबंदी के मौहएदे की नाकामी के बाद हल्ब में कई बार फिजाई हमले किये गए ये हमले उस वक्त किये गए है जब रूसी सदर विलादमीर पोतिन ने अपना हालिया दोरा फ्रांस मनसुख किया था आखिर में सुर्खिया एक बार फिर सी पी आएम के टू के रन क्रियाली का एहतेमाम बताया गया के 17 अक्टोबर से महा पधियात्रा का आगास होगा जिसमें आवामी मसाइल को उजागर किया जाएगा और हुकुमती वादों की तक्मिल का मतालबा किया जाएगा मुसल्मन गुजिश्टा साट सालों से तरखिय से महरूम रहे सियासी जमातों ने दस्तुरी हकुक की फरामी में दिल्चस्पी नहीं ली इसलिए मुसल्मन तरखिय से महरूम है वजिर आला ने कहा के रियासत में फिर्खापरस्ती की जगा नहीं पाकिस्तान अपने दाखिली मसाइल पर तवज़ दे, हिंदुस्तान की तरफ देखने के बज़ाए दहशतगर्द तंजीमों का खातिमा करे, सदर मजलिस असद अदिन अवेसी की पाकिस्तान पर कड़ित तनकीद और दहशतगर्द हमलों की मजब मत डोनल्ड रम किसी फलाई दारे के सदर बनने के खाबिल नहीं, सदर अमरिका का ट्रम पर निशाना, खवातिन पर जाज़े बारिमाग पर बारिक उबामा की शदीद बरहमी खबरे इतनी, नई खबरों के साथ फिर मुलाखात होगी तब तक के लिए दे अजासत, अल्ला हाफिज